हाय गाइस, आज हम लोग Router देखने वाले हैं Express JS में। तो Router देखने से पहले जानिए कि हमें Router की आवश्यकता क्यों पड़ रही है। देखिए ऐप डॉट जे एस नाम का एक फाइल है हमारा, हम जो हम लोग कई बार अभी तक देखते हुए आ रहे हैं, जिसमें हम लोग रूट्स डिफाइन कर देते हैं। तो मान लीजिए कि स्टूडेंट का हमारा रूट है, ये सारे रूट्स हमारे स्टूडेंट के, इतने सारे रूट हमने स्टूडेंट के थे और हमने सारे के सारे लिख डाले ऐप डॉट जे एस के अंदर। हमारा एक स्कूल मैनेजमेंट सिस्टम का एप्लीकेशन हमारा पूरा बनाना है, जिसमें रूट्स होंगे स्टूडेंट के, सी आर यू डी ऑपरेशन के अलग अलग, फिर टीचर का सी आर यू डी होगा तो उसका अलग रूट होगा, फिर गेस्ट टीचर का तो उसका अपना रूट होगा अलग अलग, फिर इवेंट होगा तो उसका अपना रूट होगा अलग अलग, फिर कोई एग्ज़ाम होता है तो एग्ज़ाम का अलग अलग रूट होगा। तो ये सारे रूट्स मैंने डिफाइन कर दिए कहाँ पर, ऐप डॉट जे एस के अंदर में। जैसे स्टूडेंट का मैंने इतना सारा डिफाइन किया, फिर अगर टीचर है तो टीचर का मैं इतना सारा डिफाइन करूँगा। फिर जैसे कि मैंने आपको बताया कि आगे इवेंट्स का होगा, फंक्शंस का होगा, एग्ज़ाम का होगा, रिजल्ट का होगा, बहुत सारा रूट होगा जो कि ऐप डॉट जे एस के अंदर में घुस जाएगा। अब दिन प्रतिदिन ये बढ़ता ही जाएगा कम होने के बजाय, तो कोड हमारा मेसी हो जाएगा। ऐप डॉट जे एस में ही सारे रूट अगर आप घुसेड़ देंगे तो आपका कोड मेसी हो जाएगा। तो इस चीज़ को एलिमिनेट करने के लिए, इस चीज़ को सेपरेट करने के लिए, फिर कोड को आप मेंटेन कर पाएँ बेहतर तरीके से। अगर आप सब कुछ एक जगह पर लिख देंगे तो आपको, आपको कोड को मेंटेन करने में प्रॉब्लम होगी, आपको कोड को डीबग करने में प्रॉब्लम होगी, तो बहुत सारी चीज़ें आपको होंगी। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग कोड को सेपरेट करेंगे और सेपरेट करने के लिए ही हमें Router का कॉन्सेप्ट मिलता है Express JS में। तो एक अलग हम लोग मॉड्यूल क्रिएट करते हैं हर एक अलग अलग रूट्स के लिए। देखिए कि कैसे और क्या सारी चीज़ें हमें करनी पड़ेंगी Router का यूज़ करने के लिए इन Express JS. तो Router क्या है? Router class is use to create modular mountable route handlers. तो Router एक क्लास है जिसका हम लोग यूज़ करेंगे मॉड्यूलर माउंटेबल रूट हैंडलर को क्रिएट करने के लिए। और router instance is a complete middleware and routing system. एक Router का जो यूज़ करके हम लोग Router इंस्टेंस क्रिएट करेंगे, Router क्लास का यूज़ करके जब हम लोग Router इंस्टेंस क्रिएट करेंगे, वह एक कंप्लीट मिडलवेयर होता है और एक राउटिंग सिस्टम होता है अपने आप में। तो मिडलवेयर का अभी आपको समझ में नहीं आएगा कि मिडलवेयर क्या होता है। मिडलवेयर कुछ नहीं, फंक्शन जैसा ही कुछ होता है। जब मैं आपको जब मिडलवेयर हम लोग डिटेल में देखेंगे तब मैं आपको बताऊंगा। फिलहाल यहाँ पर सब सिर्फ आप इतना समझ के रखिए कि अगर आपको मॉड्यूलर बनाना है अपने रूट्स को, यानी कि एक मॉड्यूल में रखना है अपने रूट्स को, तो उस केस में आपको ज़रूरत पड़ेगी Router इंस्टेंस की, जो कि हम लोग क्रिएट करेंगे अभी। कैसे देखते हैं। Every Express application has a built in app router. तो इसका स्टेप जान लेते हैं कि कैसे रूट Router हमें बनाना है और सारे चीज़ सारे काम कैसे होंगे, वो स्टेप आप एक बार ध्यान में रखिएगा तो फिर आप अच्छे से काम कर पाएंगे। तो स्टेप्स देख लेते हैं। पहले आपको क्या करना है, पहले आपको एक मॉड्यूल क्रिएट करना है, Router मॉड्यूल क्रिएट करना है, यानी कि एक फाइल आपको क्रिएट करना है। तो पहले तो हम लोग एक फोल्डर क्रिएट करते हैं। वैसे देखा जाए तो प्रोजेक्ट में रूट्स नाम का। फिर इस रूट्स नाम के फोल्डर के अंदर जितने भी रूट के मॉडल मॉडल होते हैं हमारे, इनके Router के मॉडल होते हैं, वो सारे मॉडल हम लोग इस फोल्डर के अंदर में रखते हैं। तो ये एक अच्छा स्ट्रक्चर बनता है। तो आपको क्या करना है, आपको बेसिकली एक फाइल क्रिएट करना है, जिस भी नाम से आप चाहें उस नाम से आप क्रिएट कर सकते हैं। जैसे स्टूडेंट्स की इसके अंदर में रूट मुझे रखने हैं तो मैं स्टूडेंट्स डॉट जे एस नाम से एक फाइल क्रिएट कर सकता हूँ। इसको आपको मॉड्यूल कहना है टेक्निकली भाषा में। तो ये मेरा क्रिएट हो गया, फाइल हमारा क्रिएट हो गया। अब इसके अंदर में आपको क्या करना है, कोड लिखना है और कोड में आपको सबसे पहला काम करना है Router इंस्टेंस क्रिएट करना है। उसके लिए आप पहले एक्सप्रेस तो आपको इंपोर्ट रहेगा ही एक्सप्रेस मॉड्यूल, उसी में आपको Router क्लास मिलेगा जिसका आप यूज़ करके Router इंस्टेंस क्रिएट करेंगे, जो हमने यहाँ पर किया constants router equal express dot router, ये क्रिएट हो गया। अब इसका यूज़ करके हम लोग अपने रूट्स को डिफाइन करेंगे। तो defining routes using router object, तो इसका यूज़ कीजिए। जैसे Router डॉट गेट, पहले हम लोग क्या लिखा करते थे, ऐप डॉट गेट, बट अब यहाँ ऐप नहीं लिखना है बल्कि आपको Router का यूज़ करना है। Router डॉट गेट, बाकी सारी चीज़ें सेम रहेगी, यानी कि पाथ लिखना है, फिर कॉल बैक लिखना है, और कॉल बैक का जितना भी मैंने आपको बताया वह सारी चीज़ें सेम रहेगी। पाथ का जो कुछ भी मैंने आपको बताया पिछले वीडियो में वो सारी चीज़ें सेम रहेगी। बस यहाँ पर आप ऐप की जगह पर Router का यूज़ क्या करेंगे, यानी कि जो आपका Router क्लास का इंस्टेंस बनेगा उसका आप यूज़ क्या करेंगे। तो इस तरीके से आपका जितना भी रूट है उतना आपको बनाना है, गेट का, पोस्ट का, जो भी आपको बनाना है सारा चीज़ें बनाइए। बनाने के बाद आपको इस मॉड्यूल को एक्सपोर्ट भी करना पड़ेगा। तो एक्सपोर्ट करने के लिए यहाँ पर मैंने पुराना तरीका यूज़ किया है, module dot export equal router. जब Router ऑब्जेक्ट होता है उसी को आपको एक्सपोर्ट करना होता है। ये पुराना तरीका है एक्सपोर्ट करने का। अगर आप ई एस सिक्स में करना चाहते हैं तो आपको एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट Router लिखना पड़ेगा, या फिर आप अगर नेम्ड बेस्ड करना चाहते हैं तो आपको करली के अंदर में लिखना पड़ता है। वो हमने देखा हुआ ई एस सिक्स में ये कैसे इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते हैं, और हमने Node JS में भी आपको बताया हुआ है, तो होपफुली आपको याद होगा। मैं, मैं जब प्रैक्टिकली दिखाऊंगा तो मैं आपको दोनों ही दिखा दूंगा सिंटेक्स लिख कर, ताकि आप उसको आसानी से पकड़ सकें। तो ये काम हो गया जो कि आपको करना है आपके Router मॉड्यूल में। लेकिन इतना करने से आपका काम नहीं होगा, आपको इसको मेंशन भी करना पड़ेगा। ये जो आपने फाइल क्रिएट किया, मॉड्यूल क्रिएट किया, इसको आपको मेंशन करना पड़ेगा अपने ऐप डॉट जे एस में, जो जो आपका मेन फाइल रहेगा वहाँ आपको मेंशन करना पड़ेगा। कैसे मेंशन करेंगे, पहले आपको इंपोर्ट करना है Router मॉड्यूल को। तो इंपोर्ट करने के काम, ये पुराना पुराना मैं सिंटेक्स आपको दिखा रहा हूँ। कॉन्स्ट लिखना है S T U, S T U की जगह पर आप कुछ भी लिख सकते हैं अपनी मर्जी से, रिक्वायर, और फिर आपको पाथ लिखना है अपने मॉड्यूल का जो आपने क्रिएट किया हुआ। यहाँ तो हमने लिख दिया है कि dot slash student dot J S, but actually इसका पाथ होगा डॉट स्लैश रूट्स, जो फोल्डर का नाम है वो स्लैश स्टूडेंट्स डॉट जे एस, जो उसके अंदर फाइल है वो वो आपको प्रैक्टिकली मैं दिखा दूँगा। तो ये आपने इंपोर्ट कर लिया। इंपोर्ट करने के बाद आपको ये जो आपने इंपोर्ट किया इसको आपको लोड भी करना पड़ेगा। तो Load Router मॉड्यूल कैसे लोड करेंगे, इसके लिए आपको लिखना है ऐप जो हमारा एक्सप्रेस ऑब्जेक्ट रहता है उसका यूज़ करना है। अब ऐप डॉट यूज़ मेथड यहाँ यूज़ करना है। फिर आप यहाँ पर कोई भी, कोई सा भी पाथ लिख सकते हैं और जो हमारा ऑब्जेक्ट है Router मॉडल का, वह आपको जो मतलब जो आपने इंपोर्ट किया था वह आप यहाँ पर एच टी है तो एच टी आप यहाँ पर लिख सकते हैं। तो ये स्टेप्स हैं जो आपको फॉलो करने पड़ेंगे। मैं आपको एक बार पाथ दिखाता हूँ इसका किस तरीके से पाथ बनेगा। जैसे कि मैं, मैंने मान लीजिए कि रूट्स फोल्डर के अंदर में स्टूडेंट्स डॉट जे एस नाम का एक फाइल क्रिएट कर दिया और यहाँ पर मैंने Router ऑब्जेक्ट भी अपना बना लिया। अब मैं जितने भी स्टूडेंट के रूट्स होंगे सारे यहाँ पर लिखूंगा। तो मैं Router डॉट गेट लिखता हूँ और इसका अपना जो पाथ होगा वह लिख कर और जो कॉल बैक होता है वह लिख कर और जो रिस्पॉन्स होगा वह लिख दिया। फिर पोस्ट का हमने बनाया, पोस्ट का अपना पाथ है, इसका जो अपना रिस्पॉन्स है वह दिया। उसी तरीके से पुट का बनाया, इसका जो अपना रिस्पॉन्स है वह दिया। डिलीट का बनाया, इसका जो अपना रिस्पॉन्स है वह दिया। तो ये हमारा सेपरेट हो गया। स्टूडेंट से रिलेटेड जितने भी पाथ थे सब हमने स्टूडेंट्स डॉट जे एस के अंदर में डाल दिया और सिंपली इसको एक्सपोर्ट कर देना है। ठीक, उसी तरीके से एक और फाइल मैं क्रिएट करूँगा टीचर्स डॉट जे एस का रूट्स फोल्डर के अंदर ही, और टीचर से रिलेटेड जितने भी यहाँ पर रूट्स होंगे वो सारे मैं यहाँ पर लिख दूंगा इस फाइल के अंदर में, फिर इसको भी मैं एक्सपोर्ट कर दूंगा। तो आप देख रहे हैं हमारा जो रूट का कोड है, रूट्स लिखने का, वह कोड हमारा सेपरेट हो गया। स्टूडेंट का स्टूडेंट्स डॉट जे एस में, टीचर का टीचर्स डॉट जे एस में, तो ये सेपरेट हो गया। अब हमें डीबग में आसानी होगी और इस कोड को हम लोग मेंटेन भी कर पाएंगे आसानी से। इतना करने के बाद एक चीज़ यहाँ पर अगर आप गौर करेंगे आपको दिखाई देगा कि सभी में स्टूडेंट जो है इसमें सभी में रूट में मैंने सभी पाथ में student slash student slash student slash student slash लिखा, जैसे कि student slash all, student slash create, student slash update, student slash delete, ऐसे। फिर टीचर वाले में teacher slash all, teacher slash create, teacher slash update, teacher slash delete. तो ऐसे ये जो टीचर है, ये जो कॉमन आपको दिखाई दे रहा है, ये आपको यहाँ पर लिखने की आवश्यकता नहीं, यानी कि आप इसको इस तरीके से लिख सकते हैं, सिर्फ ऑल लिखिए, फिर सिर्फ क्रिएट लिखिए, सिर्फ अपडेट और सिर्फ डिलीट। इस तरीके से भी आप पाथ को लिख सकते हैं। फिर जो आपको स्लैश स्टूडेंट स्लैश ऑल चाहिए ये आप मेंशन कर देंगे जब आप लोड करेंगे अपने मॉड्यूल को तब। तो ये मैं एक्सपोर्ट कर देता हूँ। टीचर के लिए भी मैंने टीचर स्लैश को गायब कर दिया सभी में से। अब ये हमने सेपरेटली फाइल में बना लिया। अब इसको देखिए हम लोग करते हैं लोड। ऐप डॉट जे एस में जाते हैं, यहाँ पर हम लोग पहले अपना क्रिएट कर लेते हैं। यहाँ भी मैंने रिक्वायर में आप देख सकते हैं कि dot slash routes slash student dot J S मुझे यहाँ लिखना चाहिए था, बट मैंने ऐसे लिखा हुआ, कोई इशू नहीं है इससे। यहाँ हम लोग कोड में इसको ठीक कर लेंगे। जैसे कि टीचर को मैंने इंपोर्ट किया हुआ है, अभी जब इसको लोड करेंगे हम लोग ऐप डॉट यूज़ लिखकर, तो मैंने स्लैश स्टूडेंट और स्टूडेंट जो मेरा इंपोर्ट हुआ है वह मैंने यहाँ पर लिखा। इस तरीके से टीचर का भी मैंने लिख दिया। यहाँ जो स्लैश स्टूडेंट है ये मेरे हर एक पाथ में अपेंड हो जाएगा, यानी कि जो मेरा क्रिएट होगा प्रॉपर पाथ हो बनेगा, वो बनेगा slash student all slash student create slash student slash student. यहाँ से ये जो स्लैश स्टूडेंट लिखा ये यहाँ से स्लैश स्टूडेंट सभी में आ रहा है। और जब हमने अपने फाइल में लिखा था स्टूडेंट डॉट जे एस में all slash all slash create slash update slash delete, वो आपको इधर से मिल जाता है। तो ये आप अपेंड कर सकते हैं। यहाँ पर जो भी आप लिखेंगे वो आपको यहाँ पर लगाना पड़ेगा और अपने फाइल में जो लिखा था वो तो आपको लगाना ही पड़ेगा। उसी तरीके से टीचर के लिए भी सेम चीज़ अप्लाई होता है। तो ये प्रैक्टिकली देखेंगे तब और अच्छे तरीके से इसको समझ पाएंगे। अब यहाँ बस एक फंक्शन है जो मुझे ठीक तरीके से पता नहीं है, कौन सा, जो यूज़ हम लोग यूज़ कर रहे हैं। यहाँ पर जो हमने यूज़ किया है ऐप डॉट यूज़, तो ये यूज़ है क्या, उसके बारे में थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं। इसका पूरा कंप्लीट सिंटेक्स कुछ इस तरीके से होता है, app dot use path comma call back जितना भी आप देना चाहें। तो it mounts the specified middleware function और functions at the specified path. तो ये माउंट करता है स्पेसिफाइड मिडिलवेयर को at specified path. The middleware function is executed when the base of the requested path match path. जब भी पाथ मैच करेगा तो मिडिलवेयर फंक्शन को एग्जीक्यूट करवा देगा। जो भी रूट Router हमारा क्रिएट होता है वो सारे Router मिडिलवेयर, मिडिलवेयर माने जाते हैं। या फिर आप अगर कोई ऐप, एक्सप्रेस ऐप भी बना रहे हैं तो वह भी हमारा मिडिलवेयर माना जाता है। यानी कि ऐप डॉट गेट लिखा ना, तो वो भी एक प्रकार का ऐप जो वहाँ हुआ वह भी मिडिलवेयर है। और जितने Router हमने अभी क्रिएट किए Router ऑब्जेक्ट का यूज़ करके, वह सारे भी मिडिलवेयर होते हैं। इसी वजह से यूज़ का यूज़ करके आप मिडिलवेयर को यहाँ पर लिख सकते हैं, जो कि पाथ के मैच होने पर एग्जीक्यूट होता है। क्लियर? चलिए अब इसको प्रैक्टिकली देखिए और जल्दी से इसको ख़त्म कीजिए। तो यहाँ पर हम लोग अपना प्रैक्टिकल शुरू करते हैं। देखिए जो कॉमन डॉट टी था उसको मैंने ए, ए फोल्डर के अंदर में रख दिया हुआ है डमी डॉट टी के नाम से। तो ये ज़रा आप लोग ध्यान दीजिएगा। और यहाँ पर मैंने दो कोड एक्स्ट्रा भी लिख दिया हुआ है। तो ये डमी है, बस इसको कॉपी पेस्ट करके हम लोग काम करेंगे, इसी वजह से इसका कोई खास यूज नहीं। तो हम लोग यहाँ पर एक नया फोल्डर क्रिएट करते हैं सी एच सिक्स के नाम से, और इसके अंदर में एक नया फाइल क्रिएट करेंगे ऐप डॉट जे एस के नाम से, ठीक है। अब इसके अंदर में मुझे क्या करना है, मुझे C D C H six के अंदर में पहले जाता हूँ, उसके बाद NPM I N I T और वाई लिख के इंटरप्रेस, तो इससे हमारा पैकेज डॉट जेसन फाइल हमारा एक क्रिएट हो जाए, जो कि हमारा क्रिएट हो गया। अभी मुझे क्या करना है, इसमें मुझे इसमें इंस्टॉल करना है क्या क्या, मुझे इसमें इंस्टॉल करना है एक NPM एक्सप्रेस करके, ये क्लियर करता हूँ पहले। तो एक्सप्रेस हम लोग इंस्टॉल कर देते हैं, 5.0 में यूज़ कर रहा हूँ, ध्यान रखिएगा। और फिर हम लोग node मोन भी इसमें इंस्टॉल कर देते हैं, तो कॉपी किया, पेस्ट किया और इंटरप्रेस किया। ये दो चीज़ें मैंने इंस्टॉल कर दी। साथ में मुझे यूज़ करना है ई एस सिक्स, तो पैकेज डॉट जेसन फाइल में आते हैं और यहाँ पर आकर टाइप इसका मॉड्यूल कर देते हैं, टाइप मॉड्यूल को सेव करते हैं। यहाँ पर हम लोग इसको चेंज कर देंगे डेव, और यहाँ से हम लोग इसको चेंज करके कर देंगे क्या, हम node मोन ऐप, इसको सेव कर देते हैं। बस और कुछ नहीं करना है इसमें, हमने ई एस सिक्स का काम यहाँ पर कर दिया हुआ है, इसको कर देते हैं क्लोज। और जो हमारा ये जो बेसिक सा कोड है, जो इसको हमने कॉपी करके यहाँ पर रखा था कि हमें बार बार इसको लिखना ना पड़े, इसको मैं यहाँ पर पेश कर देता हूँ। चलिए बहुत बढ़िया। तो ये सिंटेक्स है आपका पुराना और ये सिंटेक्स आपका ई एस सिक्स का। हमने यहाँ पर ऐप नाम ऐप ऑब्जेक्ट बना लिया इस एक्सप्रेस फंक्शन का यूज़ करके, पोर्ट भी हमने यहाँ दे दिया और लिसन कर भी हमने कर लिया।
सब कुछ हमारा रेडी है। अभी हमें बस अपना कॉन्सेप्ट शुरू करना है। तो मैंने आपको बताया था कि कोड हमारा मेसी हो जाएगा कब, जब आप अपने सारे प्रोजेक्ट के रूट्स एक ही जगह पर लिखना शुरू करेंगे तब। जैसे कि मैंने यहाँ पर स्टूडेंट का सारा जो भी रूट है इसी में लिख दिया, टीचर का जो भी था वह भी इसी में लिख दिया, बाकी इवेंट्स वगैरह एग्जाम जितना भी रूट होगा सब इसी में लिख दूंगा। तो ये मेरा मेसी हो जाएगा और दिन प्रतिदिन ये बढ़ता ही जाएगा। तो इस चीज़ को दूर करने के लिए, किस चीज़ को, कोड को आप बेहतर तरीके से मेंटेन कर सकें, कोड को आप डिबग कर सकें, इस चीज़ को बेहतर बनाने के लिए कोड आप मेंटेन ठीक तरीके से कर पाएँ, इसीलिए हमारे पास कॉन्सेप्ट आता है Router का। तो Router बनाने के लिए आपको पहले क्या करना है, सबसे पहले आपको काम करना है कि Router मॉड्यूल बनाइए। उसके लिए हम लोग एक फोल्डर पहले क्रिएट करेंगे। तो राइट क्लिक करके न्यू फोल्डर, यहाँ पर रूट्स नाम का एक फोल्डर क्रिएट करते हैं और इसी के अंदर हम लोग अपने सारे रूट्स रखा करेंगे। तो यहाँ पर रूट्स फोल्डर के अंदर में हम लोग student dot J S, students dot J S, यहाँ पर स्टूडेंट डॉट जे एस लिख देता हूँ, सिर्फ एस नहीं लिखते हैं, ये लिख दिया, इसको इंटरप्रेस करते हैं। स्टूडेंट से जो भी हमारा रूट है सब हम लोग यहाँ पर लिखेंगे। तो अभी मैं इसको यहाँ से यहाँ तक कॉपी करता हूँ, कॉपी किया और यहाँ पर चिपका दूंगा। फिर हमारा जो भी एक, एक और फाइल बनाएंगे हम लोग, टीचर का जो भी होगा वह, तो टीचर डॉट जे एस लिखा और टीचर का जो भी हमारा रूट बनेगा यहाँ से यहाँ तक का रूट, वह सब हम लोग यहाँ से कॉपी करेंगे। एक्चुअली कट कर लेते हैं ना, कट करके पेस्ट कर दिया और ये हमें यहाँ चाहिए नहीं तो इसको मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ, ये भी नहीं चाहिए। तो ऐप डॉट जे एस देखिए हमारा पूरा का पूरा खाली हो चुका है और हमने दो इस फाइल बनाकर इसको सेपरेट कर लिया हुआ है। तो पहले स्टूडेंट को देखेंगे, फिर उसके बाद टीचर को देखेंगे। तो यहाँ सिर्फ ऐसे कॉपी पेस्ट कर देने से हमारा काम नहीं होगा, यहाँ पर कुछ चीज़ें हमें फॉलो करनी पड़ती है। अभी हमने क्या किया, अभी हमने सिर्फ यहाँ पर क्रिएट किया है सेपरेट मॉड्यूल अपने रूट्स के लिए, बट इतना करने से क्या काम हो जाएगा? नहीं, आपको यहाँ पर कुछ चीज़ें करनी पड़ेगी। कुछ चीज़ें करनी पड़ेंगी, इससे क्या मतलब है, पहले तो आपको एक्सप्रेस को, एक्सप्रेस मॉड्यूल को यहाँ इंपोर्ट करना है। तो इंपोर्ट करने का तरीका सेम यही, ये दो चीज़ें, एक तो पुराना तरीका और एक नया तरीका। तो यहाँ पर इसको लिख दीजिए, इसको सेव कर देते हैं। तो हम लोग नया तरीका वाले को यूज़ कर रहे हैं तो हम लोग इसमें रहेंगे। तो ये आपने किया। फिर हमें Router ऑब्जेक्ट यहाँ पर क्रिएट करना है, उसको क्रिएट करने के लिए कॉन्स्ट लिखिए Router, Router आप लिख दीजिए नाम, और इसमें हम लोग एक्सप्रेस जो हमने, जो हमने इंपोर्ट किया एक्सप्रेस मॉड्यूल, उसमें एक क्लास है Router नाम का, उसका यूज़ करके हम लोग यहाँ पर एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर रहे हैं Router का। अब इस Router का यूज़ करके आप अपने सारे जो रूट्स हैं उसको डिफाइन करेंगे। तो यहाँ पर ऐप ना लिखकर आपको लिखना पड़ेगा Router ऑब्जेक्ट। तो ये वाला कॉपी कर लेते हैं और जहाँ जहाँ भी ऐप लिखा हुआ है सभी, सभी जगह पर सिर्फ Router आपको लिख देना है, बस ये कर दिया। तो यहाँ पर जितने भी ऐप थे सभी जगह पर Router मैंने सा-, एक साथ सभी को चेंज कर दिया। बाकी सारी चीज़ें एज it is रहेंगी, जैसी आपने लिखी हैं बिल्कुल वैसी की वैसी ही, ठीक है। बस आपको क्या करना है, इस मॉड्यूल को आपको एक्सपोर्ट करना पड़ेगा, जिससे कि आप यहाँ पर इसको इंपोर्ट करके लोड कर सकें। चलिए इसको एक्सपोर्ट करते हैं। एक्सपोर्ट करने का भी दो तरीका है, एक तो पुराना एक नया। देखिए पुराना तरीका आपको दिखाता हूँ, आपको लिखना है मॉड्यूल डॉट एक्सपोर्ट और इक्वल कौन सा ऑब्जेक्ट, Router. तो Router को हमने यहाँ पर एक्सपोर्ट कर दिया। ये पुराना तरीका है, इसका यूज़ नहीं करना है, हम लोग नया यूज़ करेंगे। तो मैं इसको कमेंट कर देता हूँ, कमेंट कर दिया और नया तरीका देखिए, हम लोग एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट और किसको करना है, Router को, तो Router लिख दिया, बस को सेव कर दीजिए। हमारा एक्सपोर्ट हो गया। अब इसको हम लोग इंपोर्ट कर सकते हैं। इंपोर्ट करें उससे पहले मैं चाहता हूँ कि टीचर को भी हम लोग सुधार कर लेते हैं, मतलब ठीक कर लेते हैं जो भी चीज़ें हैं वो। तो ये दो चीज़ें हमें यहाँ पर भी लिखनी पड़ेगी, सेम वही है। और Router इसमें भी हमें हर जगह पर लिखना है, तो जहाँ जहाँ भी ऐप लिखा हुआ है वहाँ हमें Router लिख देना है। तो Router मैंने लिख दिया, मैंने इसको कर दिया सेव और ये सारी चीज़ें हो गई। अभी हमें इसको भी एक्सपोर्ट करना पड़ेगा, तो एक्सपोर्ट सेम Router ऑब्जेक्ट को ही करना है। इसको भी कॉपी करके आप यहाँ पर पेस्ट कर सकते हैं। अब इन दो फाइल्स में हमें कुछ भी करने की आवश्यकता है। अब हमारा काम है यहाँ पर ये जो हमने मॉड्यूल्स बनाए इन मॉड्यूल को इंपोर्ट करना और ये जो हमने Routers बनाए इसको लोड करना। तो कैसे लोड करते हैं, कैसे इंपोर्ट करते हैं, वो सारी चीज़ें देखिए, वेरी ईजी है। पहले इंपोर्ट करते हैं। तो इंपोर्ट करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, देखिए मैं आपको बताता हूँ इंपोर्ट करने का, चूँकि हमारे पास पुराना और नया सिंटेक्स है तो मैं आपको दोनों ही बताता हूँ। एक्चुअली यहाँ पर मैं बता सकता हूँ पुराना तरीका, मैं यहाँ ऊपर आपको लिख कर दिखाता हूँ कि आपको कॉन्स्ट लिखना है, फिर एस टी यू, ये पुराना तरीका मैं आपको बता रहा हूँ इंपोर्ट करने का, फिर रिक्वायर और यहाँ पर हमारा कॉट्स देना है। कॉट्स देने के बाद आप यहाँ पर डॉट स्लैश लिखिए, आपको दे देगा रूट्स का एक्सेस। रूट्स के अंदर में है स्टूडेंट डॉट जे एस, आपको लिखना है student dot J S dot J S, तो ये मैंने लिख दिया। उसी तरीके से टीचर के लिए, तो टीचर के लिए भी आप यहाँ पर नाम जब लिखना चाहें लिख सकते हैं। मैं लिख दिया टी और यहाँ पर बस हमें चेंज कर देना स्टूडेंट की जगह पर टीचर। तो ये पुराना तरीका इंपोर्ट करने का, इसका हम लोग यूज़ नहीं करेंगे, तो मैं इन दोनों को कर देता हूँ कमेंट। मैं बता रहा हूँ क्यों, क्योंकि आपको बहुत सारा कोड इस तरीके से देखने को मिलेगा इसी वजह से। अभी हम लोग क्या करेंगे, नया तरीका जो है ये ये सिक्स का सिंटेक्स है, इसको यूज़ करेंगे। तो कैसे देखिए, लिखना है इंपोर्ट, इंपोर्ट क्या, import S T U from कहाँ से, dot root slash student dot J S. यहाँ पर डॉट जे एस लिखिएगा, वरना यह हो सकता है कि आपका काम ना करे। उसी तरीके से यहाँ पर टीचर डॉट जे एस कर देते हैं, टीचर डॉट जे एस, और यहाँ पर एस टी यू लिखने के बजाय आपको लिखना है टी। इसको सिर्फ टी एस टी यू की जगह कुछ लिख सकते हैं, टी की जगह पर कुछ भी लिख सकते हैं। मैंने बस ऐसे ही नाम लिखा। तो ये इंपोर्ट हमने कर लिया ई एस सिक्स का यूज़ करके। ओके जी, अब हमारा एक लास्ट स्टेप बचा हुआ है जो कि है इसको लोड करवाना। तो यहाँ पर लोड करने का कोड हम लोग लिखेंगे। यहाँ पर लिख देता हूँ Load Router मॉड्यूल्स। ठीक है, कैसे करते हैं वह देखिए। ये जो हमने ऐप ऑब्जेक्ट बनाया इसका यूज़ करेंगे, यूज़ का यूज़ करने करने के लिए, यूज़ का यूज़ करने के लिए हम लोग ऐप का यूज़ करेंगे। बताइए क्या बढ़िया सेंटेंस बन रहा है। तो लिखना है app dot use, use function क्या करते हैं हमने आपको ऑलरेडी बताया हुआ है। यहाँ पर हम लोग पाथ लिखेंगे कोई सा भी, जो भी आप लिखना चाहें लिखना चाहें लिख सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर लिखता हूँ विद्यार्थी विद्यार्थी, विद्यार्थी का मतलब होता है स्टूडेंट, और किसको लोड करना है, स्टूडेंट को। तो यहाँ जो आपने स्टूडेंट लिखा है उसी को बस कॉपी कीजिए और यहाँ पर पेस्ट कर दीजिए। सेम जो आप यहाँ लिखते हैं वही आपको यहाँ पर लिखना होता है, ज़रा ध्यान रखिएगा इस बात को। उसी तरीके से पहले तो ये ये एक दिखाता हूँ, फिर टीचर को भी इसी तरीके से लोड करेंगे, बट पहले इसको देख लीजिए। तो मैंने इसको सेव किया। अब हमारा जो पाथ बनेगा वह बनेगा स्लैश विद्यार्थी स्लैश स्टूडेंट स्लैश ऑल लिखेंगे तो ये हमारा चलेगा और ये हमें दिखाई देगा। अगर हम लिखेंगे स्लैश विद्यार्थी स्लैश स्टूडेंट स्लैश क्रिएट तो हमारा ये चलेगा। उसी तरीके से हर एक के आगे आपको विद्यार्थी लगाना पड़ेगा because आपने यहाँ पर ये लिखा हुआ है। तो ऐसा मुझे नहीं करना है, मैं आपको पहले ये करके दिखा देता हूँ कि ये हमारा काम करता है, उसके बाद मैं आपको बताऊँगा कि यहाँ पर हम लोग चीज़ें कैसे और बेहतर बनाएंगे। तो पहले ये देख लीजिए, यहाँ पर आते हैं और सर्वर हमने रन नहीं किया, सर्वर रन करना पड़ेगा ना, तो NPM run dev और सर्वर हमारा चलना चाहिए। सर्वर हमारा चल पड़ा इस पोर्ट पर, इस पर कुछ भी नहीं है तो इस पर चलेगा नहीं हमारा स्लैश विद्यार्थी स्लैश स्टूडेंट ऑल। और मैं इंटरप्रेस करूँ, देखिए ऑल स्टूडेंट आपको दिखाई देता है। इसलिए पोस्ट रिक्वेस्ट अगर हो पाता तो मैं आपको करके दिखाता, जिसमें हम लोग लिखते हैं स्लैश विद्यार्थी स्लैश स्टूडेंट क्रिएट, तो हमें न्यू स्टूडेंट क्रिएट क्रिएटेड ये हमें दिखाई देता रिस्पॉन्स के तौर पर, बट पोस्ट रिक्वेस्ट हो नहीं सकता तो गेट पे ही हमें अभी संतुष्टि करना पड़ेगा। बट यहाँ पर मैंने लिख के दे दिया ताकि आप इसको समझ पाएँ। तो इसमें आप देखेंगे कि एक विद्यार्थी ये जो हमारा ये ऑटोमेटिक इसमें अपेंड हो जा रहा है हर एक में। तो ये हम लोग क्या कर सकते हैं, देखिए हमें हमें चाहिए था क्या स्टूडेंट, तो यहाँ पर स्टूडेंट इस तरीके से लिखने के बजाय आप इसको हटाइए, हर एक पाथ से इसको गायब कर दीजिए, इसको कट कर देते हैं, इसको सेव कर दीजिए। और ये जो हमने स्टूडेंट यहाँ से हटाया वह हम लोग यहाँ पर लिख सकते हैं। अभी हमारा पाथ क्या बनेगा, स्लैश विद्यार्थी स्लैश ऑल स्लैश विद्यार्थी स्लैश क्रिएट। तो ये ज़्यादा बेटर लग रहा है। पहले क्या था, स्लैश विद्यार्थी स्लैश स्टूडेंट स्लैश ऑल ऐसे करके लिखना पड़ता था, बट अब वह नहीं है। अब आपको यहाँ से स्टूडेंट हटा देना, तो ये हटा दिया और हिट करेंगे, देखिए ऑल स्टूडेंट में दिखा। तो विद्यार्थी के बजाय आप इंग्लिश में लिखना चाहें तो आप यहाँ पर स्टूडेंट लिख सकते हैं। अब इसको चेंज कर दीजिए, यहाँ पर आप माफ़ कीजिएगा हमने ये क्या कर दिया भाई, हमें यहाँ पर लिखना स्लैश स्टूडेंट ये लिखिए, तो हमारा हमारा पाथ क्या बनेगा, स्लैश स्टूडेंट स्लैश ऑल। अब हमारा ये इस तरीके से पाथ बनेगा और यहाँ पर आप उसको विद्यार्थी को चेंज करके बस स्टूडेंट कर सकते हैं, ऑल स्टूडेंट मिल रहा डेटा। इस तरीके से स्लैश स्टूडेंट स्लैश क्रिएट पे ये मिलेगा, स्लैश स्टूडेंट स्लैश अपडेट पे ये मिलेगा। बस आप ध्यान रखिएगा कि ये हमारा हर एक पे अपेंड होता है, तो यहाँ जो लिखते हैं वो अपेंड होता है इसके साथ में, because आपने इसको लोड किया हुआ है यहाँ पर। ओके जी, तो ध्यान रखिएगा ये सारी छोटी छोटी चीज़ें लेकिन बहुत समस्याएं खड़ी होती हैं इससे, क्योंकि जो बिगिनर होते हैं उनको समझ में नहीं आता कि कहाँ से क्या हो रहा है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको इससे कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। अभी हम लोग ऐसा ज़रूरी नहीं है कि अब हर जगह नाम अलग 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 रखें। मैंने हर हर जगह अलग अलग नाम रखा ताकि आपको समझ में आए कि यहाँ जो लिखते हैं वो आपको यहाँ लिखना होता है।
और यहाँ जो लिखते हैं वो आपका पाथ में बनकर जाता है। इसी वजह से मैंने, वरना नॉर्मली हम लोग क्या करते हैं कि यहाँ पर भी स्टूडेंट लिखते हैं, फाइल का नाम भी स्टूडेंट, यहाँ भी स्टूडेंट और यहाँ भी स्टूडेंट, हर जगह स्टूडेंट स्टूडेंट। बट आपको ऐसे समझ में नहीं आता, इसलिए मैंने नाम हर हर जगह अलग अलग लिखा हुआ है। अभी आपको समझ में आया गया कि यहाँ पर जो लिखा वही आपको यहाँ पर लिखना है, और यहाँ पर आप कुछ भी लिख सकते हैं, आप पाथ और फाइल का नाम भी आप कुछ भी दे सकते हैं। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पर जो लिखा पाथ का वही आपका फाइल का नाम होना चाहिए, ऐसा भी ज़रूरी बिल्कुल भी नहीं। अब आप टीचर का देख लीजिए, तो यहाँ पर आना है और लोड किसको कराना है, टीचर को, तो टी ई ए लिखिए और यहाँ से पाथ हमें चेंज करके कर देना है टीचर। अभी हमारा क्या हो जाएगा, slash teacher slash teacher all ऐसे बन जाएगा। तो हमें टीचर्स को यहाँ से गायब कर देता हूँ हर एक से, तो यहाँ से टीचर हमारा हर एक वाले से गायब हो जाएगा। अब हमारा सही पाथ बनेगा जो कि होगा यहाँ से टीचर अपेंड होगा हर एक में, और slash all slash create slash update इस तरीके से हमारा ये बनेगा। तो आपको ये भी दिखा देता हूँ, इसको मैंने सेव किया, सेव करने के बाद यहाँ ये और स्टूडेंट की जगह पर अगर मैं लिखूँ टीचर तो टीचर ऑल टीचर आपको यहाँ पर आउटपुट में देखने को मिल जाएगा। ठीक है जी, तो ये हमने क्या किया, अलग अलग सेपरेट कर दिया अपने रूट्स को, और बहुत ही अच्छा बेहतरीन देखिए आप, अब हमारा ऐप डॉट जे एस जो है बस इतना छोटा सा है, कोड में नहीं लग रहा, बहुत ज़्यादा आपको लग रहा है बिकॉज हमने ये भी लिखा हुआ है और ये भी लिखा हुआ है इसी वजह से, बट अगर ये ना लिखें तो और भी हमारा यहाँ कम कोड हो जाएगा। ओके जी, तो ये सारी चीज़ें ध्यान में रखिए। अभी मैं एक चीज़ यहाँ पर करना चाहता हूँ कि ये मैं चेंज कर देता हूँ, यहाँ से टीचर कर देते हैं यहाँ पर, और ये टीचर जो आपने यहाँ पर लिखा हुआ है आपको यहाँ पर लिखना पड़ेगा। ओके, इसको मैंने सेव कर दिया। अब हमें बस हमारा पाथ एज इट इज़ है, तो इसमें कुछ भी हमें देखने की प्रैक्टिकली आवश्यकता नहीं, बट फिर एक बार दिखा देता हूँ कि हमारा सही रन अभी भी कर रहा है। ये ऑल टीचर। ओके जी, तो ये हमारा Router का कैसे आप यूज़ करेंगे अपने Express JS में उसकी जानकारी थी, अपने रूट्स को कैसे आप सेपरेट मॉड्यूल में रखेंगे और उसका कैसे इस्तेमाल करेंगे उसके बारे में जानकारी थी। मुझे उम्मीद है कि अब आप अपने कोड को बेहतर तरीके से स्ट्रक्चर कर पाएंगे और आपका कोड आपको मेसी नहीं दिखेगा, आप उसको बेहतर तरीके से मेंटेन कर पाएंगे, डीबग कर पाएंगे अगर आप इस रूल को फॉलो करते हैं तो, यानी कि रूट Router कॉन्सेप्ट को फॉलो करके अपने रूट्स को लिखते हैं तो। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत-बहुत धन्यवाद।